तो जैसा कि हम लोगों ने आपको बताया था कि बीएचयू अपना अगला फिफ्थ राउंड नहीं लेकर के आएगा और उसके जगह पे वो स्पॉट राउंड लेकर के आया था। तो स्पॉट राउंड के बारे में जान के बहुत सारी उत्सुकताएं जो है वो बढ़ गई थी और टेंशन की बात भी हो गई थी कि फिफ्थ राउंड अब नहीं आने वाला है क्योंकि सीट्स कम बची थी। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज कि हमने जो इंफॉर्मेशन दिया वो वैलिड इंफॉर्मेशन दिया, क्योंकि हम लोग जो है अपने सोर्सेज से पता करके आपको इंफॉर्मेशन देते हैं। आज मैं आप लोगों को क्या बताने जा रहा हूं, आज मैं आप लोगों को एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, मतलब कि आपके सीट मैट्रिक्स, फिर कौन-कौन एलिजिबल है, रजिस्ट्रेशन कैसे होगा, फीस स्ट्रक्चर क्या होगा, प्रेफरेंस कैसे होगी, अलॉटमेंट कैसे होगी, मतलब रजिस्ट्रेशन से लेकर के अलॉटमेंट तक स्पॉट राउंड के बारे में आप लोगों को बताने जा रहा हूं। तो ये वीडियो कंप्लीट देखिएगा क्योंकि ये जो है आपके लिए complete A to Z video है स्पॉट राउंड को देख करके। अगर स्पॉट राउंड के इस वीडियो को आप देख लेंगे करके तो आप आगे आपको कुछ भी देखने की जरूरत नहीं होगी, ठीक है। तो नमस्कार, स्वागत है आप सभी लोगों का Basic Siksha के इस ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म पे। तो बीएचयू ने अपने नोटिस में लिखा है कि आप लोगों का अगला राउंड जो आएगा वो स्पॉट राउंड आएगा, लेकिन उससे पहले उसने कहा है कि आपको जो है अपग्रेड किया जाएगा फिफ्थ सितंबर से पहले तक, ठीक है। फिफ्थ सितंबर तक क्या होगा कि आपको अगर अपग्रेडेशन के चांसेस होंगे तो आपको अपग्रेड कर दिया जाएगा, ठीक है। आप जो है पांच से सात तक अगर अपग्रेड किया गया तो आप फी एडजस्ट कर सकते हैं। और रजिस्ट्रेशन स्पॉट राउंड का जो स्टार्ट होगा वो नौ तारीख से स्टार्ट होगा और ग्यारह तक रजिस्ट्रेशन होगा, ठीक है। स्पॉट राउंड वन का एलोकेशन और फी सबमिशन बारह से चौदह तारीख के बीच में होगा और फिजिकल वेरिफिकेशन जो है वो जो रेगुलर राउंड हुए हैं वन से चार तक के, उन बच्चों का जो है तेरह और चौदह सितंबर को होगा। ये अब तक की जानकारी है। अब बात करना है कि सर हम लोगों का जो स्पॉट राउंड है उस स्पॉट राउंड में जो है आगे की बात करना है कि सर ये स्पॉट राउंड जो होता है उसमें बाकी चीजें कैसी हैं, मतलब कि इस स्पॉट राउंड में सर अगर हम बात करें कैप बुलेटिन की कि क्या प्रोसेस है वो बताइए। तो मैं आपको सबसे पहले इस प्रोसेस को समझाता हूं ताकि आपके लिए चीजें जो है वो क्या हो, वो ज्यादा क्लियर हो जाए। देखो सबसे पहले क्या होगा, सबसे पहले वो लोग क्या जारी करेंगे, सीट मैट्रिक्स जारी करेंगे कि इतनी इतनी सीटें इस इस सब्जेक्ट में, इस इस फैकल्टी में, डिपार्टमेंट में बची हुई है। उसके बाद क्या होगा, उसके बाद जो है वो जो है आपको डेट अनाउंस कर दिए हैं। सीट मैट्रिक्स के बाद जो है डेट अनाउंस हो ही चुका है कि कब से कब तक आप रजिस्ट्रेशन करेंगे। यही रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस होगा जो अनाउंसमेंट का प्रोसेस है, ठीक है। इस रजिस्ट्रेशन में आपका जो फीस स्ट्रक्चर है वो न्यू फाइव हंड्रेड रुपीज लगेगा और ये नॉन रिफंडेबल होगा। पांच सौ आपको देकर के दोबारा रजिस्ट्रेशन करना होगा स्पॉट राउंड में, और कौन कौन कर सकता है एक बार फिर मैं बताऊंगा, ठीक है। और इस पे क्या होगा, पांच सौ नॉन रिफंडेबल वापस नहीं होगा। उसके बाद क्या होगा, आप अपना फॉर्म फिलिंग करेंगे, एक बार दोबारा से आपकी फॉर्म फिलिंग होगी जहां पे आप एक बार दोबारा से अपने प्रेफरेंस सिलेक्शंस को करेंगे, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है प्रेफरेंस सिलेक्शन, सीट सिलेक्शन। उसके बाद जो है उनकी अलॉटमेंट आती है।
अगर इसी चीज को हम लोग बात करें तो वो अपने इसी जो स्पॉट राउंड का इनका बुलेटिन है कैप का, उसमें वो कहते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में कि जिसने रजिस्टर किया स्पॉट राउंड में, ठीक है, एलिजिबल कौन है जिसको अभी तक सीट नहीं मिली है, पहला पॉइंट। दूसरा ये कहते हैं candidate who registered for BHU counselling process but were not offered any seat, एक तो जिसने रजिस्टर ही नहीं किया, दूसरा जिसको सीट ही नहीं मिला, तीसरा जिसको मिला उसने फी नहीं जमा कर पाया, या चौथा क्या हुआ जिसका वेरिफिकेशन के कारण डिलीट कर दिया गया या फिर उनको एडमिशन से बाहर कर दिया गया। उसके बाद आता है मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज कि प्रोसेस क्या है, ठीक है। तो स्पॉट राउंड का प्रोसेस क्या है, announcement. Once the spot round is announced the online portal will be frozen for already, ठीक है। कहता है कि जब आपका स्पॉट राउंड अनाउंस हो जाएगा तो ऑनलाइन पोर्टल क्या होगा, आपका बंद हो जाएगा। तो इसीलिए वो पांच तारीख का अपग्रेडेशन का डेडलाइन डेडलाइन है, उसके बाद फी पेमेंट का डेडलाइन है, तो ये करेक्ट कीजिए, ठीक है। तो अनाउंसमेंट हो चुका है। दूसरा, opting for spot round, eligible अगर आप हैं, आप ऑप्ट कर रहे हैं तो आपको पांच सौ रुपए देने होंगे जो कि नॉन रिफंडेबल होंगे, ये प्रोसेस है। उसके बाद क्या होगा, seat selection. For spot round BHU will display a list of program with available seats, कि आपको अवेलेबल सीट्स दिखाई जाएंगी कि यहां यहां सीट है। अब आप जो है इस सीट सिलेक्शन से अपने प्रेफरेंस को आप क्या कीजिए, फुलफिल कीजिए। उसके बाद क्या होगा, अलॉटमेंट क्राइटेरिया, कि आपको अलॉट कैसे किया जाएगा। तो अगर जिस प्रोग्राम को आपने चूज किया है, मान लीजिए आपने क्या चूज किया, आपने जो है बीए पॉलिटिकल साइंस चूज किया एफएमसी में, तो वो देखेगा कि वहां पे जो है आपका जो है सीट्स कितनी अवेलेबल है। उसके बाद देखेगा कैंडिडेट के मेरिट कितना है, उसके बाद देखेगा उसका ऑर्डर ऑफ प्रेफरेंस क्या है, फिर कैंडिडेट्स कैटेगरी, उसकी कैटेगरी क्या है, और एनी अदर एडमिशन रूल्स और criteria mentioned in the CAP documents और पब्लिश्ड ऑफ द BHU admission की बाकी और भी जो क्राइटेरिया है उसको देख करके वो काम आगे करेगा। ये क्या है, ये उसके कंप्लीट प्रोसेस के बारे में बताता है स्पॉट राउंड के। तो सबसे पहले तो बाबू मैं आपसे ये रिक्वेस्ट करूंगा कि आप लोग कमेंट सेक्शन को एक बार जो है हार्ट से भर दीजिए, या फिर आप जो है एक एक्सप्रेसर एक्सप्रेस कर सकते हैं अपने आप को कि कितनी वैलिड हम लोगों ने आपको इंफॉर्मेशन दी, और आगे मॉपअप और स्पॉट राउंड के भी हम लोग आपको वैलिड इंफॉर्मेशन देंगे, ठीक है। दूसरी चीज, आपको अब इस स्पॉट राउंड से क्या दिक्कत हो रहा है वो भी कमेंट सेक्शन में बता दीजिए, उस पर भी हम लोग अलग से वीडियो लेकर के आ जाएंगे, ठीक है। उसके बाद मैं आपको एक और चीज बता दूं, जो फिजिकल वेरिफिकेशन के लिए बच्चे आ रहे हैं उनके डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड क्या हैं, उस पर भी वीडियोस जाएंगे, ठीक है। तो जैसे कि बहुत लोगों ने जब सर ने वीडियो बनाया था कहा था कि हम लोग जो है क्या है, आप लोग बिना जानकारी के बस ऐसे ही बना रहे हैं। बाबू बीएचयू में जब हम लोग कोई भी इंफॉर्मेशन देते हैं तो वो वैलिड अपने सोर्सेज पे बेस्ड देते हैं, जो कि हमेशा से करेक्ट रहा है और एक्सपीरियंस के साथ देते हैं, ठीक है। तो ये आपका टोटल स्पॉट राउंड का क्या है, स्पॉट राउंड का कंप्लीट इंफॉर्मेशन है, ठीक है। जैसे जैसे चीजें और आगे आएंगी वैसे वैसे आपको और पता चलेगा। अभी आपको थोड़ा रिलैक्स रहना है, पांच तारीख का विंडो का इंतजार कीजिए। अपग्रेड हुआ तो ठीक, नहीं हुआ तो कोई दिक्कत नहीं। अपग्रेड हुआ तो फी पेमेंट कीजिए, फी पेमेंट करने के बाद डिसाइड कीजिए, बैठिए आराम से, सीट मैट्रिक्स आने दीजिए, फिर बैठ के आप डिसाइड कीजिए कि क्या अवेलेबल सीट्स हैं, क्या उस सीट्स पे आपको फाइट करना चाहिए। कहीं ऐसा ना हो कि ये विड्रॉ कर लिया आपने और आपको अगला ऑप्शन भी ना मिला, आप रेगुलर राउंड से विड्रॉ करके आप स्पॉट में आ गए और आपको स्पॉट में भी नहीं मिला, तो वो भी नहीं करना होगा। तो बहुत आराम से इत्मीनान से बैठना होगा। सबसे पहले आपको आराम रखना होगा, ठीक है। बाकी कोई भी आपको दिक्कत है आप कमेंट सेक्शन में ड्रॉप डाउन कीजिए और कमेंट सेक्शन में एक बार जो है आप लोग अपने एक्सप्रेस कर दीजिए फीलिंग कि आपके लिए ये वीडियो कितना अच्छा रहा और बाकी के भी वीडियो, वीडियो जो हैं कितने रिलेवेंट रहे और कितने अच्छे रहे। बाकी उम्मीद है आपका स्पॉट राउंड अच्छा जाएगा। Thank you so much, hope you like the video.